Hello everyone, I hope you are doing well. Welcome to Study Point. दोस्तों स्टडी पॉइंट के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे how to prepare calculus and real analysis for UPSC mathematics optional. इस वीडियो को देखने के बाद अगर आप सेल्फ प्रिपरेशन करते हैं तो आपको कोई भी डाउट नहीं होगा और आपकी प्रिपरेशन में बहुत मदद मिलेगी। इसके पहले पिछले वीडियो में हमने how to prepare linear algebra for UPSC का वीडियो बनाया है, अगर आपने वो नहीं देखा है तो आप उसे देख लीजिए। इसमें हम लोग बात करने वाले हैं calculus and real analysis. Calculus और Real Analysis जो है वो Calculus पेपर वन का पार्ट है और Real Analysis पेपर टू का पार्ट है। हम दोनों को एक साथ डिस्कस कर रहे हैं, इसका एक रीजन है। रीजन ये है कि दोनों का जो सिलेबस है ना वो काफी एक दूसरे से ओवरलैपिंग है, है ना, इसलिए हम दोनों को एक साथ डिस्कस कर रहे हैं। और जब हम इसकी प्रिपेयर भी करेंगे तो एक साथ करेंगे ताकि हमारी तैयारी जो है वो बहुत ही बेहतर तरीके से हो और दोनों एक साथ हो जाए, है ना। तो पूरी स्ट्रेटजी को इसमें मैं आपको डिस्कस करूंगा कि आपको कैसे करना है, कौन-कौन से टॉपिक को कितना तरजीह देना है ये भी मैं आपको इसमें बताऊंगा, और रिसोर्सेस आप कहां से कलेक्ट करेंगे ये भी मैं आपको बताऊंगा। तो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है ये लेक्चर आपके लिए। तो आइए इस लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। तो ये हमारे सामने है how to prepare calculus for UPSC mathematics, यानी Calculus की तैयारी हम लोग यूपीएससी मैथमेटिक्स के लिए कैसे करें, इसकी स्ट्रेटेजी क्या होनी चाहिए, रिसोर्सेज कहां से कलेक्ट करें। उससे पहले मैं कुछ बेसिक जानकारी बताता हूं। ये जो टॉपिक है ये आपका पेपर वन का है, सेक्शन वन Section- A है पेपर वन में, और इसका जो मार्क्स का weightage है वो कितना से कितना तक के बीच में आएगा, तो चालीस से लेके पचासी के बीच में, यानी कि कम से कम मार्क्स आएंगे इसके तो चालीस और ज्यादा से ज्यादा आएंगे तो कितने, पचासी। इससे आगे भी बढ़ सकता है, बस घटने का रीजन नहीं है, क्योंकि ये मैंने उस साल का चालीस उठाया है यहाँ पे मार्क्स, जो जिस साल में सबसे कम नंबर ऑफ क्वेश्चन जो है वो Calculus से आए हैं, और इसके बाद जो है वो साठ से अबव ही रहता है। तो मैंने बता दिया कि हाँ, ये इतना से इतना के बीच में जो है वो इसका weightage रहने वाला है। तो हम लोग क्या-क्या जानने वाले हैं, सिलेबस, एक वो सिलेबस जानेंगे जो यूपीएससी ने डिस्क्राइब कर रखा है, फिर हम लोगों ने कैसे उसको अलग किया ये समझेंगे, स्ट्रेटेजी समझेंगे, रिसोर्सेज समझेंगे। तो आइए बात करते हैं। ये हमारा वो सिलेबस है जो यूपीएससी ने अपने वेबसाइट पे अपलोड कर रखा है, तो आप इसे जाके देख सकते हैं, या बुक भी आप बाई करते हैं तो इसमें आपको ये सारी चीजें मिल जाती हैं। हम लोग का ये मुद्दा नहीं है, हम लोग का ये मेन इंपॉर्टेंट थिंग है कि मैंने जो Calculus का ये टोटल आपका जो सिलेबस है इसको मैंने टू पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। पहला जो पार्ट है वो आपका ये है जिसमें आपको real numbers, functions of real variable, limit continuity and differentiability, mean value theorem, Taylor's theorem with remainders, indeterminate form, maxima and minima, asymptotes और कर्व ट्रेसिंग। ध्यान रखिए।
कि ये पूरे जो टॉपिक है ना, ये सभी के सभी बेसिक टॉपिक हैं, यानी कि ये बेसिक नॉलेज की डिमांड करते हैं, ये आपसे ज्यादा डीप नॉलेज की डिमांड नहीं करते हैं। और इसकी इंपॉर्टेंट बात ये है कि ये एग्जाम में इससे क्वेश्चन नहीं आते हैं। मैंने दो टॉपिक यहाँ पे स्टार मार्क लगा रखा है, एक आपका इनडिटर्मिनेट फॉर्म और एसिम्प्टोट्स, यही दो टॉपिक हैं जिससे आपके एग्जाम में आते हैं। बाकी के जो टॉपिक हैं वो आपको आगे के जो टॉपिक हैं वो पढ़ने में मदद करेंगे, इनसे क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आते हैं, है ना। तो ये दो टॉपिक जो है वो आपको कर लेना है। अगर आपके पास थोड़ा सा टाइम है तो आप यहां से एक और टॉपिक कर लेंगे जिसका नाम है कर्व ट्रेसिंग, ठीक है। तो आपके पास थोड़ा सा अगर समय है तो थोड़ा सा टाइम निकाल के आप कर्व ट्रेसिंग भी पढ़ लेंगे। तो ये रिकमेंडेड टॉपिक है जो कि आपके लिए इंपॉर्टेंट है। बाकी टॉपिक यहाँ पे लिमिट कंटिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी आपको फिर से ये पढ़ने को मिल जाएगा, ठीक है। मैक्सिमा एंड मिनिमा फिर से आएगा तो आप वो वाली मैक्सिमा एंड मिनिमा को पढ़ेंगे, ये वाली नहीं पढ़ेंगे। फर्क क्या है कि ये वन वेरिएबल है, वहां पे टू वेरिएबल्स आपको पढ़ने को मिलेंगे, ठीक है। तो आइए मेन जो टॉपिक है हमारा calculus का वो है फंक्शंस ऑफ टू और थ्री वेरिएबल्स, जिसको फंक्शंस ऑफ सेवरल वेरिएबल भी कहा जाता है। तो इसमें फिर से देखिए यहाँ पे आपको limit continuity, partial derivative, maxima and minima, Lagrange methods of multiplier, Jacobian, Riemann's definition of definite integral, indefinite integrals, infinite and improper integral, double and triple integrals और एरिया सरफेस एंड वॉल्यूम। तो ये सारे मेन टॉपिक हैं जो कि calculus का आपका टॉपिक है और इससे सवाल जो है वो आपके आते हैं। अब क्या है कि चूंकि आप देख रहे हैं कि calculus और Real Analysis को हम लोग एक साथ डिस्कस कर रहे हैं, इसका कारण यह है कि सिलेबस काफी ओवरलैपिंग है। इट मींस यहाँ पे आप देखिए ये जो आपको Riemann's definition of definite integrals पढ़ने हैं तो यहाँ पे केवल उसके डेफिनेशन पढ़ने हैं, क्योंकि इसको पूरा डिटेल में पढ़ना है कहाँ पे, Real Analysis में। तो हम इसको यहां से स्किप करके डायरेक्ट पढ़ेंगे कहाँ पे, Real Analysis में, ठीक है। बाकी यहाँ पे पढ़ लेंगे ये infinite and improper integral. Improper integral एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपके Real Analysis पार्ट का, जो कि यहाँ पे थोड़ा सा बेसिक उसकी दी गई है, तो इसको भी हम एनालिसिस करेंगे कहाँ पे, इसको भी स्टडी करेंगे कहाँ पे, Real Analysis में। डबल एंड ट्रिपल इंटीग्रल जिसको मल्टीपल इंटीग्रल कहा जाता है, इसका केवल आपको इवेल्युएशन टेक्निक पढ़ना है और इसको हमको calculus में ही पढ़ लेना है, ठीक है। एरिया सरफेस एंड वॉल्यूम ये भी calculus का ही पार्ट है, तो इसको भी यहीं पे स्टडी करना है। तो ये तो हो गया टॉपिक कि किन किन टॉपिक को हम लोग calculus में पढ़ेंगे, किन को जो है वो हम लोग Real Analysis में पढ़ेंगे। अब बाकी के जो ये Real Analysis वाले टॉपिक को छोड़ दे तो बाकी का जो ये टॉपिक है ये हम लोग कहाँ से कवर करें, किस बुक से कवर करें, तो ये जान लेते हैं। तो ये एक मैंने ये वाली बताई, ये क्या है, ये कुछ बेसिक है, तो इसको कवर करने के लिए आप प्लस टू मैथमेटिक्स जो है ना वो पढ़ सकते हैं इसके बेसिक पार्ट को कंप्लीट करने के लिए। जैसे इलेवन ट्वेल्थ की जो मैथमेटिक्स पार्ट होती है उसमें आप calculus वाले पार्ट को पढ़ सकते हैं ताकि आपकी एक बेसिक जो है वो जनरेट हो जाए।
दूसरी चीज, आपको डिफरेंशियल Calculus और इंटीग्रल Calculus पढ़ने हैं Calculus वाले पोर्शन के लिए। और Calculus वाले पोर्शन में ही जो आपका डबल एंड ट्रिपल इंटीग्रल है, जिसको कहा जाता है मल्टीपल इंटीग्रल, उसके लिए जो मोस्ट रिकमेंडेड बुक है वो है बी एस ग्रेवल। ये higher engineering mathematics, higher engineering mathematics है, जिसमें ये टॉपिक आपको मिल जाएगा डबल एंड ट्रिपल इंटीग्रल्स, और ये वाली टॉपिक भी एरिया सरफेस एंड वॉल्यूम। तो ये दोनों टॉपिक जो, जो है वो आपको बीएस, बीएस ग्रेवल से आपको क्या करने हैं, स्टडी करने हैं। क्योंकि यहाँ पे इतने अच्छे और इजी मैनर में लिखा हुआ है, बहुत साधारण भाषा यूज किया गया है, आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आ जाएगा, है ना। आपको किसी की जरूरत नहीं पड़ेगी इसको समझने के लिए, तो बहुत अच्छा है, आप इसको वहां से ये कर लेंगे। मोटी बुक आती है, अगर आप पूरी बुक बाई कर सके तो कर सके, नहीं तो पीडीएफ वगैरह मिल जाती है, तो आप वहां से आप इसको कर सकते हैं। तो याद रखिए डिफरेंशियल Calculus और इंटीग्रल Calculus के लिए आप शांति नारायण पे जा सकते हैं, है ना। सारे चैप्टर इंपॉर्टेंट नहीं है तो वही टॉपिक जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है उसको पढ़ेंगे, बाकी को नहीं पढ़ेंगे, ठीक है। तो आप यहां से कर सकते हैं, या फिर आईएमएस नोट जो है वो आप बाय कर सकते हैं, ये भी आपकी मदद कर सकता है। तो याद रखिए कि ये तीनों को एक साथ करना है या फिर आईएमएस को ले लेना है। क्योंकि आप देखेंगे ना तो डबल एंड ट्रिपल इंटीग्रल यानी कि मल्टीपल इंटीग्रल्स का जो कि बीएस ग्रेवल का बुक है, उसका पूरा फोटोकॉपी जो है वो आपको मिलेगा किसमें, आईएमएस के नोट्स में। तो फोटोकॉपी पढ़ने से अच्छा है कि डायरेक्ट बुक ही पढ़े। तो आप देख लीजिए अपने हिसाब से दोनों ही सफिशियंट है, आप इन सारे से आप इसकी प्रिपेयर, प्रिपरेशन कर सकते हैं, ठीक है। और ये वाली जो पार्ट मैंने बताया ना, यहाँ पे ये इनडिटर्मिनेट फॉर्म्स और ये एसिम्प्टोट्स, ये कि-, किसी भी बीएससी, अ, बुक में मिल जाती हैं, तो आप इसको वहां से भी कर सकते हैं। तो इसके लिए कोई फर्दर, अ, एक्स्ट्रा बुक की रिक्वायरमेंट नहीं है, ठीक है। अब आ जाते हैं, अ, Real Analysis के ऊपर, how to prepare real, Real Analysis for UPSC mathematics. ये आपका Paper-2 का सिलेबस है, Section- A में आता है, और इसका कम से कम जो पूछा गया है अब तक का मार्क्स वो 50 मार्क्स का और ज्यादा से ज्यादा 90 मार्क्स का, यानी कि 50 से 90 के बीच में जो है वो ये आपका आता है। अब बात करते हैं कि इसकी जो जनरल सिलेबस है वो क्या है, जो कि यूपीएससी ने अपने वेबसाइट पे दे रखा है। तो वो हमारा ये सिलेबस है जो कि यूपीएससी ने अपने वेबसाइट पे दे रखा है। तो ये मैंने इसके दो पार्ट कर दिए हैं ये पूरे सिलेबस को, यानी कि जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है उसको एक साइड में और जो कम इंपॉर्टेंट है उसको दूसरे साइड में। और कम इसलिए नहीं कि हाँ एग्जाम में नहीं आते, इसलिए ये ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाते हैं ये वाले पार्ट भी, क्योंकि इसको पढ़िएगा तभी आगे की समझ में आएगी, नहीं तो नहीं आएगी। और उसमें भी ये प्योर पार्ट है हमारे मैथमेटिक्स का, तो ये थोड़ा सा ज्यादा अटेंशन की, अ, डिमांड करता है और प्लस फर्दर किसी की रिक्वायरमेंट होती है कि कोई हमको ये एक्सप्लेन कर दे।
तो यहाँ पे आपको क्या क्या पढ़ना है, तो real number system of an order field with least upper bound property, फिर कह रहा है sequence, limit of sequence, Cauchy sequence, completeness of real line series and its convergent, absolute and conditional convergence of a series and real and complex term, rearrangement of a series, continuity and uniform continuity of functions, properties of continuous functions on compact set. ये कुछ बेसिक है जिससे डायरेक्टली क्वेश्चन तो नहीं आते, लेकिन इसका छोटा मोटा पार्ट जो है वो दूसरे वाले क्वेश्चन के साथ में जुड़ के आ जाते हैं, तो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, मेन जो हमारा पार्ट है वो ये है Real Analysis का, जिसमें आपको पढ़ना है Riemann integral, improper integral, fundamental theorems of integral calculus, uniform convergent, continuity, differentiability, integrability of sequence and series of functions, partial derivatives of functions of several two और three variables, it means several variables, maxima and minima. तो ये आपके टॉपिक हैं जो आपको Real Analysis में करने हैं। अब जो जनरली क्वेश्चन आते हैं वो आपका Riemann integrals, improper integrals, fundamental theorem of integrals और यहाँ पे यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस जो है वो उससे आते हैं, और फिर कई बार आपके पार्शियल डेरिवेटिव और मैक्सिमा एंड मिनिमा से भी आ जाओ आ जाते हैं। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट, यानी कि इसमें जितना भी टॉपिक है ना सभी इंपॉर्टेंट है, किस, किसी को भी आप स्किप नहीं कर सकते। अब देखिए ओवरलैपिंग क्या है, रीमान इंटीग्रल्स Calculus में था, यहाँ पे पढ़ेंगे, इम्प्रॉपर इंटीग्रल Calculus में था, यहाँ पे पढ़ेंगे, क्योंकि यहाँ पर भी है, वहां पे छोटा सा पार्ट था, यहाँ पे हम लोग डिटेल में इसको जानेंगे। यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस जो है वो इसी में है, आपको वहां पे नहीं मिलेगा। तो ये आपका सिलेबस है पूरा Real Analysis का। अब कौन सा पार्ट कहां से करना है तो आइए जान लेते हैं। तो सबसे पहले ये जो बेसिक वाला पार्ट है ना, इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, तो इसके लिए आप प्लस टू का जो मैथमेटिक्स है सेट थ्योरी का, आप उसे कर सकते हैं, वहां से आपका टोटल जो बेसिक है वो क्लियर हो जाएगा। या बीएससी में आप, आपने अगर सेट थ्योरी पढ़ा है तो वहां से आप इसको कवर कर सकते हैं। ठीक है, और जो मेन पार्ट है उसका, मेन पार्ट के लिए केवल एक ही बुक बाई करना है, इसमें ज्यादा बुक बाई नहीं करने Calculus की तरह, क्योंकि Calculus का जो सिलेबस है ना यूपीएससी का वो डाइवर्स है, यानी एक बुक में आपको मिलता ही नहीं है चीजें, तो इसलिए अनदर अनदर बुक बाई करनी पड़ती है। लेकिन ये जो Real Analysis है ये आपको एक ही बुक में मिल जाएगी, और ये बुक का नाम है element of Real Analysis, S Chand publication की आती है, जिस जो लिखा गया है शांति नारायण के द्वारा या फिर, अ, एम डी राय सिंघानिया के द्वारा उसको रिवाइज किया गया है। तो आपको ये बाई कर लेने हैं। और ये मैंने जितने भी टॉपिक बताए ना, Riemann integral, improper integral, uniform convergence, ये सारे जो है वो उसमें बहुत बेहतर तरीके से आपको मिल जाएंगे। और अगर आप आईएमएस नोट्स बाई करना चाहते हैं तो ध्यान रखिए, ये जो मैंने बताया ना रीमान इंटीग्रल्स, और उसके बाद इम्प्रॉपर इंटीग्रल्स और यूनिफॉर्म कन्वर्जेंस, ये डायरेक्ट जो है हम ना कॉपी कर दिया है किसका, इस बुक का, जो कि मैंने आपको बताया एलिमेंट्स ऑफ Real Analysis. तो वही बातें लिखी हुई मिलेंगी जो आपको बुक में लिखा हुआ मिलेगा, जो बुक में एग्जाम्पल्स है वही एग्जाम्पल्स आपको यहाँ पर भी मिलेगा। और बहुत ही शानदार बात मैं आपकी ये बताऊं, इस बुक की, इस बुक के सॉल्व एग्जाम्पल से डायरेक्ट क्वेश्चन जो है वो आपके यूपीएससी एग्जामिनेशन में आता है। आप जब बुक बाय करेंगे तो वहां पर भी आप एग्जाम्पल देखेंगे तो आपको लिखा हुआ मिल जाएगा कि हाँ ias के एग्जाम में इस डेट में इसको पूछ लिया गया है।
तो ये ब्यूटी है इस बुक की, और एक ही बुक से आपका टोटल जो है वो Real Analysis का पोर्शन हो जाता है, तो आप इसे यहाँ से कर लेंगे। और रहा प्रिपरेशन करने की स्ट्रेटेजी, यानी कि इसको किस वे में प्रिपेयर किया जाए, तो इसका सभी बहुत ही इजी वे है। आपको सबसे पहले बेसिक वाले पार्ट आपको करने हैं, बेसिक वाले पार्ट करने के बाद आपको यहाँ पे क्या करने हैं, आप देखिए यहाँ पे और रिमान इंटीग्रल को पहले कर लीजिएगा, फिर इम्प्रॉपर इंटीग्रल को कर लीजिएगा, यानी कि क्रम वाइज से आप कर सकते हैं, या फिर आप थोड़ा सा इसको चेंज कर सकते हैं। पहले कंटिन्यूटी, डिफरेंशिएबिलिटी, इंटीग्रेबिलिटी इसको पहले कर लीजिए, partial derivative, maxima and minima, यानी कि ये तीन ही पार्ट को जो है वो आपको फर्स्ट कर लेना है, ठीक है। देन आपको ये चारों पार्ट को कर लेना है, यानी कि ये सेकेंड टर्म मैंने बताया है, वो बेसिक वाले टर्म को पहले क्लियर करने के बाद। थोड़ी सी Calculus में भी गाइड कर दूं तो Calculus जो है वो आपका ये वाली पार्ट है, तो ये पहले से ही अरेंज है पूरा यहाँ से, तो आप इसको ऐसे ही पढ़ेंगे, है ना, ये पूरा ऑलरेडी अरेंज है, तो आप इसको ऐसे ही कर लेंगे, आपका मदद मिल जाएगा। और यहाँ पे limit, continuity, partial derivative, maximum minima जो पढ़ेंगे ना, वो आपको यहाँ पर भी मदद करेगी, क्योंकि यहाँ पर भी आप देखेंगे तो आपको मिलेगा क्या, आपको कंटिन्यूटी, डिफरेंशिएबिलिटी और मैक्सिमम एंड मिनिमा मिलेगा आपको, तो ये आपकी मदद कर देगा यहाँ पे, ठीक है। तो ये रहा पूरी जानकारी आपको कि कैसे आपको प्रिपेयर करने हैं, कहाँ से प्रिपेयर करने हैं। और वीडियो के अंत में अगर ये वीडियो आपको हेल्प पहुंचाई है, आपको पसंद आया है, तो इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। अगर पसंद नहीं आया है तो इस वीडियो को डिसलाइक करिए। और डिसलाइक करने का मतलब ये होता है कि आप कारण बताएं, है ना, कि वीडियो आपको किस वजह से पसंद नहीं आया है, कौन सी चीजें हैं जो आप इंप्रूवमेंट करना चाहते हैं, तो कारण जरूर लिखा करिए। डिसलाइक करिए, दिल खोल के करिए, लेकिन उसका रीजन भी बताइए, ठीक है। तो कमेंट बॉक्स आपके लिए ओपन है। और फिर हम लोग अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे जो हमारा पेपर वन का अगला टॉपिक है, है ना, शायद एनालिटिकल ज्योमेट्री है, तो उसको कैसे प्रिपेयर करें, या फिर अगर आप कोई दूसरी चाहते हैं तो वो भी आप कमेंट करके बता सकते हैं। तो नेक्स्ट हम लोग उसी के ऊपर बात करेंगे कि उसकी तैयारी कैसे करें। अगर आपने लीनियर अलजेब्रा वाली वीडियो नहीं देखी होगी तो वो आपको स्क्रीन पे दिख जाएगा, तो आप उसको देख लीजिए ताकि उसकी भी स्ट्रेटजी आपके सामने मिल जाए। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।